तो हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में RattanIndia Power Share के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है यहाँ पे फाइव रुपये है और इस शेयर में आज हमें जो है nine point eighty two percent तक के नेगेटिव रिटर्न्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के यहाँ पे वन मंथ के रिटर्न्स की बात करते हैं तो वन मंथ में शेयर ने हमें sixty point thirty two percent तक के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। आगे अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की यहाँ पे बात करते हैं तो ऑल टाइम में शेयर में हमें 87.22% तक के हमें यहाँ पे इस शेयर के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के बिड क्वांटिटी और आस्क क्वांटिटी के बारे में बात करते हैं तो जो शेयर का बाइंग प्रेशर है वो तो यहाँ पे ज़ीरो है और वहीं जो शेयर का सेलिंग प्रेशर है वो nine lakh four hundred forty nine thousand forty one है। और आगे हम इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल के बारे में बात करते हैं तो इस इस मंथ तक का जो शेयर का मैक्सिमम टारगेट है वो फाइव रुपये पॉइंट नाइन्टी पैसे के अराउंड रहने वाला है और जो आपका स्टॉप लॉस है यहाँ पे वो फाइव रुपये रहेगा। तो अगर आपके पास ये शेयर है और आप इस शेयर को यहाँ पे होल्ड करके रखना चाहते हैं तो आप इस शेयर को यहाँ पे अपने ओन रिस्क में यहाँ पर लॉन्ग टर्म के परस्पेक्टिव से भी होल्ड कर सकते हैं, वरना अगर आप चाहे तो इस शेयर को अभी लो प्राइस में बाय करना चाहे तो बाय भी कर सकते हैं और जैसे ही जो शेयर है वो अप ट्रेंड में जाए तो आप सेल करके प्रॉफिट बुक कर सकते हैं।